प्रमोद मिश्रा आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले कन्या राशि के जातकों को अंग्रेजी नववर्ष की हार्दिक शुभ मंगल कामनाएं देता हूं कि आपका यह वर्ष हर तरह से मंगलमय हो, हर तरह से कल्याणमय हो, हर तरह से आप वृद्धि करें, जीवन में विकास करें, उन्नति को प्राप्त हो। तो प्रिय दर्शकों, अभी मैं बात करने वाला हूं आपसे आपके राशि के लिए वार्षिक राशिफल की दो हज़ार चौबीस आपके लिए कैसा रहने वाला है। दो हज़ार चौबीस का हर एक क्षेत्रों में आपका विकास कैसे होगा, आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आपके ग्रह गोचर की स्थिति कैसी रहेगी, इन सभी विषयों पर मैं चर्चा करने वाला हूं। तो आप ध्यान से जो भी हमारे हमारे कन्या राशि के जातक जातिका हैं, कन्या राशि की जो जातिका हैं, कन्या राशि को जो मानने वाले हैं या जो कन्या राशि के अक्षर को धारण करते हैं, वो सभी लोग बड़े ध्यान से इस राशिफल को सुने। कन्या राशि का राशिफल दो हज़ार चौबीस के गोचर ग्रहों के अनुसार कन्या राशि वालों के लिए लगभग मिले जुले परिणाम लेकर आ सकता है। आपके लग्न में केतु की उपस्थिति आपको स्वभाव में थोड़ा आक्रामक और रूढ़िवादी बना सकती है। इसके अलावा आपके स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप आप अपने शरीर में ड्राइनेस व अन्य स्वास्थ्य समस्याएं भी देख सकते हैं, यानी आपको परेशानी हो सकती है। इस वर्ष के दौरान आप खुद को नजरअंदाज भी कर सकते हैं और दूसरों को प्राथमिकता दे सकते हैं, वह खुद के काबिलियत पर संदेह भी कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, सातवें भाव में राहु की उपस्थिति के कारण आप अपने साथी के प्रति अत्यधिक लगाव रखेंगे, जिसके आपका पार्टनर असहज महसूस कर सकता है। कन्या राशि के जिन जातकों की जन्म कुंडली के सातवें भाव पर राहु की अशुभ स्थिति है या अशुभ प्रभाव है, उनके लिए राहु का गोचर और अधिक समस्या पैदा कर सकता है। प्रिय दर्शकों, यही नहीं, राहु के गोचर के परिणाम स्वरूप आप एक ऐसे रिश्ते में आ सकते हैं जहां से आपको धोखा मिलने की संभावना भी होती है। ऐसे में आपको इस वर्ष के दौरान अनैतिक कार्यों से बचने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यह आपको परेशानी में डाल सकते हैं। प्रिय दर्शकों, राशि और गोचर ग्रहों के अनुसार पिछले साल यानी दो हज़ार तेईस से एक मई दो हज़ार चौबीस तक आपके आठवें भाव में बृहस्पति की उपस्थिति आपके जीवन में अचानक से आने वाली समस्याओं को बढ़ा सकती है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो यह समय आपका अनुकूल प्रतीत नहीं हो रहा। हालांकि एक मई के बाद बृहस्पति के वृषभ राशि और आपके नौवें भाव में गोचर से आपको इन सभी समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। नौवें भाव में बृहस्पति के गोचर के परिणाम स्वरूप आपका झुकाव आध्यात्मिक गतिविधियों की तरफ बढ़ेगा और इस सिलसिले से आप धार्मिक यात्रा या तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं। बृहस्पति सातवें भाव के स्वामी हैं और इसके परिणाम स्वरूप आपको अपने पार्टनर का पूरा साथ, पूरा सहयोग और धार्मिक यात्रा के प्रति आपका झुकाव भी बढ़ेगा। कन्या राशि के जिन जातकों की, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, जिन जातकों की शादी होने वाली है या जो नवविवाहिता है यानी अभी अभी विवाह हुआ है, उनके लिए उनका साथी भाग्य की उन्नति लेकर आएगा। बृहस्पति आपके चौथे भाव के स्वामी भी हैं। ऐसे में जो लोग अविवाहित हैं उन्हें इस दौरान अपनी माता से धार्मिक प्रेरणा मिल सकती है और आपकी माता आपकी धर्मगुरु बन सकती हैं। आपको धार्मिक ग्रंथों व रीति रिवाजों के परंपराओं के बारे में शिक्षा उनसे मिल सकती है। दर्शकों, वहीं जो लोग विवाह करना चाहते हैं उन्हें अपने परिवार की मदद से उपयुक्त जीवन साथी मिल सकता है। शनि आपके पांचवें और छठे भाव के स्वामी के रूप में छठे भाव में उपस्थित हैं और इसके फलस्वरूप यह अवधि उन छात्रों के लिए बेहतर साबित होगी जो सरकारी नौकरी या उच्च अध्ययन के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा इस अवधि में आप अपने शत्रुओं और विरोधियों पर हावी रह सकते हैं और वह आपका कुछ बिगाड़ भी नहीं पाएंगे। पिछले वर्ष के तरह इस वर्ष भी आपका आठवां भाव यानी मेष राशि और बारहवां भाव सिंह राशि सक्रिय रहेगा, जो आपके लिए बहुत अनुकूल स्थिति साबित नहीं हो रही है। आपको जीवन के विभिन्न पहलुओं में कई तरह की समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन एक मई दो हज़ार चौबीस के बाद जब बृहस्पति आपके नौवें भाव यानी वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे तो आपको इन सभी समस्याओं से राहत स्वतः मिल जाएगी। इसके साथ ही आपका तीसरा भाव यानी वृश्चिक राशि सक्रिय रहेगा, जो आपको साहस और नई ऊर्जा प्रदान करेगा, जिससे आप जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार रहेंगे। तीसरे भाव के सक्रिय होने के चलते आपकी वाणी और आपका संचार कौशल प्रभावशाली होगा, जिसके चलते आपके छोटे भाई बहनों के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे और उनके जीवन में भी कई सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। बुध आपके लग्न और दसवें भाव के स्वामी हैं, जो आपके स्वास्थ्य और करियर को नियंत्रित करता है। इसलिए बुध की वक्री अवस्था या नीच अवस्था के दौरान आपको अपने स्वास्थ्य और पेशेवर जीवन के प्रति सतर्क रहने की आवश्यकता है। दर्शकों, गोचर ग्रह के अनुसार बुध इस वर्ष कई बार वक्री होंगे। सबसे पहले दो अप्रैल से पच्चीस अप्रैल और फिर पांच अगस्त से उनतीस अगस्त और उसके बाद छब्बीस नवंबर से सोलह दिसंबर तक बुध वक्री अवस्था में आएंगे। और ऐसे में आपको कोई कोई भी महत्वपूर्ण फैसले लेने से बचने की जरूरत है। विशेष रूप से मार्च और अप्रैल के महीने में क्योंकि इस दौरान बुध अस्त भी रहेंगे। हालांकि तेईस सितंबर से दस अक्टूबर के बीच का समय आपके स्वास्थ्य और व्यवसाय जीवन के लिए शानदार साबित रहने वाला है, क्योंकि इस दौरान बुध देवता उच्च के होंगे।
बात करते हैं आर्थिक जीवन कि कन्या राशि के जातक जातिकाओं का आर्थिक जीवन कैसा रहने वाला है। प्रिय दर्शकों, आर्थिक जीवन की बात करें तो कन्या राशिफल दो हज़ार चौबीस के अनुसार एक मई दो हज़ार चौबीस तक बृहस्पति और शनि के दोहरे गोचर के कारण आपका आठवां भाव बारहवां भाव सक्रिय रहेगा और ऐसे में यह समय निवेश के लिए अनुकूल नहीं है। अगर आप शेयर मार्केट में या कहीं पैसा लगाते हैं तो ध्यान रखिएगा, बहुत आवश्यक है ध्यान रखना। यदि आपकी कुंडली में आपकी दशा प्रतिकूल है तो आपको इस दौरान आर्थिक जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है और हो सकता है कि नुकसान भी उठाना पड़े। ऐसे में आप थोड़ा सतर्क रहें और आवश्यकता हो सकती है आपको सतर्क रहने की। आपको सलाह है मेरी तरफ से कि इस दौरान कोई बड़ा वित्तीय जोखिम से आप बचें, मोल न लें, बहुत ही सोच समझ कर फैसला करें, अन्यथा आप बड़े नुकसान तक बढ़ सकते हैं। हालांकि बृहस्पति एक शुभ ग्रह भी है और इनका गोचर आपके लिए अच्छे परिणाम लेकर आएगा। यह समय जीवन साथी के साथ मिलजुल कर संयुक्त रूप से संपत्ति में वृद्धि करने के लिए बहुत अनुकूल समय है। दूसरे भाव में बृहस्पति की सातवीं दृष्टि के परिणाम स्वरूप आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा। दर्शकों, एक मई दो हज़ार चौबीस के बाद बृहस्पति आपके नौवें भाव में गोचर करेंगे और इसके चलते आर्थिक जीवन में आ रही बाधाएं दूर होंगी। पच्चीस अगस्त से बारह अक्टूबर के बीच आपका समय आपके लिए बहुत ज्यादा अनुकूल रहेगा। बीस अक्टूबर से लेकर साल के अंत तक नीच का मंगल आपके ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे, इसलिए यह समय रियल एस्टेट या कहीं भी निवेश करने के लिए अनुकूल प्रतीत नहीं हो रहा। बात करेंगे स्वास्थ्य के लिए। दर्शकों, यह वर्ष स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपके लिए अनुकूल प्रतीत नहीं हो रहा है। आपके लग्न में केतु की मौजूदगी आपको स्वभाव में आक्रामक और रूढ़िवादी बना सकती है, जिसके कारण आपके स्वास्थ्य में भी उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। इस दौरान आपको शरीर में ड्राइनेस और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस वर्ष आप अपने स्वास्थ्य और सेहत को भी पूरी तरह से नजरअंदाज कर सकते हैं, जो आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसके अलावा एक मई दो हज़ार चौबीस तक बृहस्पति और शनि के दोहरे गोचर के कारण आपका आठवां भाव और बारहवां भाव सक्रिय रहेगा, जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। आपको अचानक स्वास्थ्य जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। यदि आपकी दशा अनुकूल नहीं है और आप अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह हैं तो हो सकता है कि इस दौरान आपको हॉस्पिटल में ही जाना पड़े। एक मई के बाद बृहस्पति वृषभ राशि में गोचर करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप आप जिस स्वास्थ्य समस्या का सामना कर रहे थे उससे इस दौरान आपको राहत मिलेगी। बुध आपके लग्न और दसवें भाव के स्वामी हैं और यह आपके स्वास्थ्य और पेशेवर जीवन को नियंत्रित करता है। इसलिए बुध के वक्री अवस्था के दौरान अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देने की आपको आवश्यकता है, यानी जरूरत है। दर्शकों, दो हज़ार चौबीस में बुध देव कई बार वक्री होने वाले हैं। सबसे पहले दो अप्रैल से पच्चीस अप्रैल तक, फिर पांच अगस्त से उनतीस अगस्त तक, इसके बाद छब्बीस नवंबर से सोलह दिसंबर तक यह अपनी वक्री अवस्था में रहेंगे। ऐसे में आपको मार्च और अप्रैल के महीने में थोड़ी सतर्कता बरतने की जरूरत है, क्योंकि इस दौरान बुध अस्त भी होंगे। वहीं तेईस सितंबर से दस अक्टूबर के बीच का समय आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बुध देवता बहुत अच्छे रहेंगे। बात करते हैं करियर के बारे में। दर्शकों, यह वर्ष पेशेवर रूप से आपके लिए औसत रहने की संभावना है, क्योंकि आपके दसवें भाव में जो पेशे का भाव है उसमें किसी भी ग्रह का अनुकूल व प्रतिकूल भाव का प्रभाव नहीं अच्छा आ रहा है। हालांकि पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी बृहस्पति और शनि के दोहरे गोचर के कारण आपका बारहवां भाव यानी सिंह राशि एक मई चौबीस से सक्रिय रहेगा और इसके परिणाम स्वरूप आपको दूसरे देश से नए अवसर प्राप्त हो सकते हैं। बुध आपके लगन भाव के स्वामी हैं, जो आपके पेशेवर जीवन को नियंत्रित करते हैं। इसलिए बुध की वक्री अवस्था के दौरान आपको अपने पेशेवर जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। ध्यान रखें कि बुध इस वर्ष में कई बार वक्री होंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अप्रैल में, अगस्त में और फिर नवंबर में। तो वहां पर जब जब अवस्थाएं वक्री होंगी, थोड़ा सा विषम परिस्थितियां बनाएंगे, व्यवस्थाएं अच्छी होंगी तो उसका परिस्थितियां भी आपकी अच्छी होंगी। इस दौरान आपको सोच समझ के फैसले लेने की जरूरत है। व्यावसायिक मामलों से संबंधित कोई भी निर्णय लेने से पहले इस अवधि से बचें, विशेष रूप से मार्च और अप्रैल के महीने में, क्योंकि बुध इस दौरान अस्त रहेंगे। तेईस सितंबर से दस अक्टूबर के बीच का समय आपके पेशेवर जीवन के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि बुध देवता उच्च रहेंगे, आपके लग्न और राशि के स्वामी हैं। कन्या राशि के जो जातक साझेदारी में व्यापार कर रहे हैं, यानी पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं और किसी तरह की समस्या व गलतफहमियों का सामना कर रहे हैं, तो उन्हें एक मई के बाद इन सभी समस्याओं से राहत अवश्य मिलेगी। यह साझेदारी आपके लिए फायदेमंद साबित होगी, क्योंकि बृहस्पति के आपके नवे भाव में गोचर रहेंगे, जो आपके अच्छे परिणाम प्रदान करेंगे। बात कर लेते हैं दर्शकों शिक्षा के लिए। जो कन्या राशि के जातक जातिका है, शिक्षा के लिहाज से देखें तो आपकी राशि कहती है कि इस वर्ष पांच फरवरी से पंद्रह मार्च तक का समय आपके लिए बेहद अनुकूल रहने वाला है और आपको इस दौरान अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे, क्योंकि उच्च का मंगल आपके पांचवें भाव में गोचर करेंगे। इस गोचर के परिणाम स्वरूप आप ऊर्जा से भरा हुआ महसूस करेंगे और पढ़ाई में अधिक से अधिक मन लगाएंगे। साथ ही आप अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित रहेंगे और कड़ी मेहनत से अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम होंगे।
पांचवें भाव के स्वामी शनि आपके छठे भाव कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। ऐसे समय में यह समय उन छात्रों के लिए अच्छा रहेगा जो उच्च अध्ययन या सरकारी नौकरियों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। दर्शकों, राशिफल या गोचर ग्रहों के अनुसार अपनी परीक्षा में आप अच्छा परिणाम हासिल करेंगे और इसमें सक्षम भी रहेंगे। हालांकि छठे भाव में शनि के गोचर के कारण आपको शिक्षा, संसाधन या कागजी कार्रवाई में कोई बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है या फिर उसमें देरी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक मई के बाद बृहस्पति आपके भाग्य भाव में नौवें भाव में गोचर करेंगे, जिसके फलस्वरूप उच्च अध्ययन के लिए यह समय बेहद अनुकूल साबित होगा। विशेष रूप से उन छात्रों के लिए जो पी एच डी या मास्टर कर रहे हैं, आपको अपने गुरु, मेटर्स और शिक्षक का पूरा सहयोग भी प्राप्त होगा। बात कर लेते हैं पारिवारिक जीवन के लिए। दर्शकों, राशि गोचर ग्रहों के अनुसार वर्ष की पहली छमाही में यानी पहले छह महीने में आपको पारिवारिक जीवन में मिले जुले परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। एक मई चौबीस तक आपका बारहवां भाव और आठवां भाव सक्रिय रहेगा और चौथे भाव के स्वामी बृहस्पति आपके आठवें भाव में गोचर करेंगे, जो पारिवारिक जीवन के लिए प्रतिकूल सिद्ध हो सकते हैं। इस दौरान आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और धन हानि की संभावना भी होती है। इसके अलावा आपकी माता और जीवन साथी का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। हालांकि एक मई चौबीस के बाद बृहस्पति भाग्य में गोचर करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप आपको पारिवारिक जीवन में कई तरह के सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। आप अपनी धार्मिक मान्यताओं के अनुसार घर में कोई शुभ एवं मांगलिक कार्य जैसे सत्यनारायण भगवान की कथा, कोई विशेष पाठ, कोई अनुष्ठान, इसका आयोजन भी आप करवा सकते हैं, जिससे आपके घर का माहौल धार्मिक और आध्यात्मिक बना रहेगा। यह वर्ष आपके लिए कई चुनौतियां भी लेकर आ सकता है। वर्ष के पहले भाग में आपके घर का माहौल अस्त व्यस्त हो सकता है, लेकिन वर्ष के दूसरे भाग में सब कुछ बेहतर होगा और आप देखेंगे कि बहुत कुछ अच्छा हो रहा है। यही नहीं, आपको परिवार के सदस्यों और प्रियजनों का सहयोग प्राप्त होगा। आप ये ध्यान रखें कि मुश्किल समय में खुद को शांत रखने की कोशिश करें और अच्छे समय का आनंद लें। बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। दर्शकों, आपके वैवाहिक जीवन की बात करें तो सातवें भाव में राहु की उपस्थिति के कारण आप अपने पार्टनर के प्रति अत्यधिक लगाव रख सकते हैं, जिससे वह असहज महसूस कर सकते हैं। कन्या राशि के जिन जातकों की जन्म कुंडली के सातवें भाव पर किसी भी ग्रह का अशुभ प्रभाव है तो उनके लिए राहु का यह गोचर और ज्यादा समस्या पैदा कर सकता है। हो सकता है कि इस दौरान आप अपने रिश्ते में आ जाए जहां से आपको धोखा मिलने की संभावना हो, या आप अपने साथी को भी धोखा दे सकते हैं। अगर ऐसी दिक्कत आपके जीवन में है तो आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जल्दी से जल्दी कराएं, जिससे कि आपको ऐसी दिक्कतें ना हो। आपको इस वर्ष के दौरान अनैतिक कार्यों से बचने की सलाह देता हूं।
क्योंकि यह आपको परेशानी में डाल सकती हैं। एक मई चौबीस तक सातवें भाव के स्वामी बृहस्पति आपके आठवें भाव में उपस्थित होंगे और इसके कारण आपको अपने वैवाहिक जीवन में कई समस्याओं से दो चार होना पड़ सकता है। हालांकि बाद में बृहस्पति आपके नवे भाव में गोचर करेंगे और इसके परिणाम स्वरूप आपको वैवाहिक जीवन में भी समस्याओं को दर्शाता है। दर्शकों, जीवन के हर क्षेत्र में आपको अपने पार्टनर का साथ मिलेगा और धार्मिक यात्रा के प्रति आपका रुझान भी बढ़ेगा। दर्शकों, आपको दो हज़ार चौबीस के अनुसार अगर देखा जाए तो इस दौरान उन लोगों को भाग्य का साथ मिलेगा जो नवविवाहिता है या नवविवाहित जीवन है, जिनकी शादी होने वाली है। साल के पहले भाग में आपको अपने वैवाहिक जीवन के प्रति सचेत रहना होगा। साथ ही अपने पार्टनर के प्रति अत्यधिक अधिक पॉजिटिव होने से बचें। अपने साथी को उनका पर्सनल स्पेस जरूर दें और अपनी धार्मिक यात्रा का भरपूर आनंद लें। दर्शकों, बात करेंगे हम आपके लिए प्रेम जीवन यानी लव लाइफ, प्रेमी जीवन की बात करें दर्शकों तो आपके कन्या राशि के जातक जातिकाएं हैं दो हज़ार चौबीस के अनुसार उनके पांचवें भाव के स्वामी शनि का छठे भाव में गोचर आपके लिए अनुकूल स्थिति यानी प्रेम जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा। इस दौरान आपको अपने प्रेम जीवन में कई तरह के उतार चढ़ाव देखने मिल सकते हैं। संक्षेप में कहें तो यह समय आपके लिए किसी परीक्षा से कम नहीं है। कन्या राशि के जो लोग अपने रिश्ते को लेकर गंभीर हैं वह इस अवधि में सभी समस्याओं को और चुनौतियों को पार कर सकते लेंगे और अपने रिलेशनशिप को एक कदम आगे बढ़ाते हुए शादी का रूप लेंगे। लेकिन जो लोग अपने रिश्ते को लेकर गंभीर नहीं है उन्हें इस अवधि में शनि के दुष्प्रभाव का सामना करना पड़ सकता है। दर्शकों, बीस अक्टूबर से लेकर साल के अंत तक आपके पांचवें भाव के साथ साथ पांचवें भाव के स्वामी पर मंगल की कमजोर दृष्टि के परिणाम स्वरूप यह समय आपके लिए कई चुनौतियां लेकर आ सकता है। लेकिन इन सबके बीच एक सकारात्मक यानी पॉजिटिव पहलू यह है कि शुक्र के गोचर की शुरुआत आपके पांचवें भाव में गोचर के साथ होगी, जबकि इसका अंत पंचमेश पर होगा, जिसके कारण आपको समस्याओं से राहत महसूस होगी और आप एक अच्छे पलों का आनंद लेते हुए नजर आएंगे। बात कर लेते हैं आपके राशि के उपायों के लिए। जो हमारे कन्या राशि के जातक जातिका हैं, कन्या राशि के जो लोग हैं वो ध्यान से सुने। भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए आपको। इस पूरे वर्ष भगवान गणेश जी को सुगंधित धूप और दुर्वा घास चढ़ाएं। प्रतिदिन प्रयास करें गाय माता जहां भी मिले उनको हाथ जोड़कर नमस्कार करें और हरा चारा या घास या कोई रोटी भी आप खिला सकते हैं। और साथ साथ ध्यान दें, जो jyotish शास्त्र कहता है उसके अनुसार बुधवार के दिन सोने या फिर पंचधातु की अंगूठी में पांच से छह रत्ती का पन्ना, आपको बढ़िया सा अच्छी क्वालिटी का पन्ना धारण करें। आपको कहीं व्यवस्था नहीं मिलती तो आप हमारे संस्थान से भी प्राप्त कर सकते हैं। आपको इससे शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। पन्ना क्योंकि आपकी राशि का लगन का स्वामी है। तुलसी के पौधे में प्रतिदिन पानी दें। रविवार का दिन छोड़ करके आप प्रतिदिन को जल दें। जल की मात्रा थोड़ी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए क्योंकि मौसम सर्दी का है। गर्मी का मौसम हो तो अच्छा आप दे सकते हैं, पानी तेज दे सकते हैं। नियमित रूप से एक पत्ते का तुलसी का आपको सेवन भी करें। ध्यान रखें दांत से पत्ता चबाएं नहीं, पानी के सहारे इसको गटक लें आप। बुध के बीज मंत्र का जप करें, किन्नरों का सम्मान करें, हो सके उन्हें हरे रंग के कपड़े और चूड़ियों का आप दान भी कर सकते हैं। अपने शयन कक्ष यानी बेडरूम में एक इंडोर पौधा आप जरूर लगाएं, जो कि धूप की ज़्यादा जरूरत ना हो, ऐसा पौधा लगाएं। अपने घर और कार्यस्थल में बुध यंत्र की स्थापना करें, पहले उसकी सिद्धि जरूर करवा लें। और आप कोई व्यवस्था वहां से नहीं हो पाती है तो आप हमारे संस्थान से बुध यंत्र उपलब्ध करा सकते हैं यानी ले सकते हैं। तो इसी विषय के साथ मिलता हूं अगले विषय में। मुझे दिया गया सादर नमस्कार।